गाइज एस का इन्फरनेफ रिटन हो सकता है Pokemon Jarnies के एपिसोट नंवर 114 में एंड गाइज डों भी रिटन हो सकती है Pokemon Jarnies के एपिसोट में और गाइज एस, Ketchum और Pohl के बीज बेटल होने वाली है ये तो कन्फिरम है एंड इंफरनेव भी हमें वापस देखने को मिल सकता है और हो सकता है कि आसके जमसे वाल चैंपे सिप में भी यूज़ करे और कईज इस रिप मैं ऐसे ही नहीं गया रहा इसके कफे ज़्यादा हाई चांसिस हैं इस वीडियो को यहन तक देखते रहाना आपको पता चल जाएगा कि इनफरनेव क्यों रिटन होने वाला है और अगर आप इनफरनेव के फैन हों इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना बैल आकन कोल पर सेलेक्ट भी कर लेना इस चलिए वीडियो सुरू करते हैं सुवाइज इनफरनेव रिटन होने वाला है उसकी एक मर्चंजा इन आई है वो तो हम देख लेंगे उससे पहले बात कर लेते हैं कि इनफरनेव क्यों रिटन होने वाला है गरी सामको पता होगा पोकेमोन जैननीस के एपिसोड नमबर 114 में पोल रिटन होने वाला है और पोल एस कैचम की वाइडल देखने को मिलने वाली है और पोल ट्रेन भी करने वाला है एस के लिए मास्टर एट के लिए और पोल भी काफी सोख होगा कि इंफनेव रिटेन मतलब इंफनेव को यूज नहीं कर रहा है एस के जम वेसे पता है कि सिनो लीग में इंफनेव कितना ज्यादा स्ट्रॉंग था चलो मर्चनजाईश देख लेते हैं सबसे पहले इस मर्चनजाईश में आप देख सकते हो कि एस का इंफनेव भी है सो यह infinite definitely S का है क्योंकि Flint का तो होगा नहीं और S Ketchum का बचा और S Ketchum इसे यूज़ भी करने वाला है सो infinite definitely return हो सकता है और यहां पर आप पिपलक को भी दिया सकते हो और मुझे बताने की जुरत नहीं है पिपलक किसके पास है एनिमे सिरीज में वो है Dawn के पास और Dawn definitely return हो सकती है क्योंकि World Championship स्टार्ट होने वाली है सो हो सकता है कि Dawn मतलब S Ketchum को सपोर्ट करने के लिए आए क्योंकि हो सकता है और भी पोगेगा लाए बट Dawn के तो काफी हाई चांसे लग रहे है क्योंकि हमें उसका merchandise देखने को सामने देखने को मिला है सो definitely Dawn आ सकती है और बात कर लेते हैं अभी infinite के बारे में बात कर रहे थे सो definitely infinite भी return हो सकता है क्योंकि हमें merchandise में देखने को मिला और हमने एक episode में देखा था Pokemon Journeys के episode number 68 में कि वह ही strong बनना चाहता था और मतलब मोल्केस से भी काफी हा रहा होगा तो उसे बुरा भी लगा होगा सो अब हो सकता है कि ऐस कैचम उसे World Championship में बुलाए और ऐसा सिर्फ मैंने कहा रहा है बहुत ज़्यादा जो लोग update देते हैं और prediction करते हैं वह भी कह रहा है सो infinite definitely return होने वाला है बट अभी तो infinite के सबसे high chance है और और हो सकता है कि उसे World Championship में भी यूस करे और dawn भी return होने वाली है सो आपको कैसा लग रहा है कि dawn return होने वाली है और उसके अलाब अगर dawn return हो रहे है तो दूसरे पोके गरल भी return हो सकते हैं जैसे मतलब हो सकता है कि चोड़े सीन के लिए दिखाएं बट दूसरे पोके गरल भी हमें देखने को मिलने वाली है गाईज डॉन के साथ साथ सरीना में एंड मिस्टी भी पोके मोन जरनीज में रिटन हो सकती है सो गाईज अगर मिस्टी रिटन होगी तो उसके लिए कोई अलग एपिसोड होगा और इस पैसल एपिसोड में ही वो रिटन होगी पोके मोन जरनीज में सो हाँ गाईज यही थी आज की वीडियो वीडियो कैसे लगी कमेंट में जरूर बताना और गाईज आप परसनली किसका एदा वेट कर रहे थे इंफनेफ का या फिर डोन का और गाईज मैं आपको बता दूँ कि ऐसे और काफी पोकेमोन भी रिटन हो सकते हैं सिर्फ इंफनेफ ही नहीं रिटन होगा जैसे चारिजार्ड हो सकता है सेप्टाइल हो सकता है या फिर गिनिन जगे तो बहुत कम चांसे हो गए हैं अब बट और पोकेमोन काफी रिटन हो सकते हैं सो हाँ गाईज यही थी आज की वीडियो वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना अगर आप इंफनेफ के फैन हो सो आज चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना वीडियो को लाइक भी कर देना और बेल एकन को पर सेलेक्ट कर लेना अपना अपिनिन जरूर बताना कि क्या हैसा हो सकता है कि इंफनेफ रिटन हो सकता है और मिलते हैं फिर केसी वार वीडियो में तब तक के